Hello friends, welcome to my channel English with Chhagan Arora. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए joseph conrad के famous historical novel Under Western Eyes की समरी हिंदी में लेकर आया हूँ, जिसकी डिमांड आप में से कुछ फ्रेंड्स ने की थी। joseph conrad ने ये नोवेल 1911 में लिखा था और इसे फ्योदोर दोस्तोवस्की के famous novel Crime and Punishment, जो कि फ्योदोर दोस्तोवस्की ने 1866 में लिखा था, उसका जवाब माना जाता है। ये नोवेल चार पार्ट्स में डिवाइड है। सबसे पहले हम इसके इंपॉर्टेंट करेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर है Razumov. Razumov Saint Petersburg University का एक स्टूडेंट है। एक और इंपॉर्टेंट करेक्टर है जो कि है विक्टर हाल्दिन। विक्टर हाल्दिन राजुमोव के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। विक्टर हाल्डिन ने स्टेट के मिनिस्टर मिस्टर डी ई पी की हत्या की है, जिसके कारण उसे फांसी की सजा होती है। विक्टर की एक सिस्टर है जिसका नाम है नतालिया हाल्दिन। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट करेक्टर है जिसका नाम है पीटर इवानोविच। ये लोकल रिवोल्यूशनरी लीडर हैं। इनकी राइट हैंड है सोफिया एंटोनोवना। और एक लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर है टेकला। और फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आगे चलते हैं तो पार्ट फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। पार्ट फर्स्ट के अंदर जेनेवा का जो इंग्लिश टीचर है, जो कि इस पूरे नॉवल का नरेटर है, वो हमें रेजुमोव नाम के एक स्टूडेंट के बारे में बताता है। रेजुमोव अपने माता-पिता के बारे में कुछ नहीं जानता था, इसलिए उसका ही कोई फैमिली कनेक्शन भी नहीं थे। ये तो सिर्फ सीधा साधा मेहनत करके आगे बढ़ने वाला स्टूडेंट था। उस समय हवाओं में क्रांति की बातें चल रही थी, पर राजुमोव का क्रांति में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो तो मिडिल क्लास लाइफ को प्राप्त करना चाहता था, पूरे रशिया को अपना परिवार समझता था। तभी विक्टर हाल्दिन नाम का एक साथी स्टूडेंट राजुमोव के कमरे में आकर शरण लेता है। विक्टर हाल्दिन ये कहता है कि मैंने स्टेट के निर्दयी मंत्री मिस्टर डी ई पी की हत्या कर दी है। इन्होंने बम फोड़कर मिस्टर डी ई पी की हत्या कर दी है, लेकिन इनका जो भागने का प्लान होता है वो नाकाम हो जाता है, जिसके कारण वो रेजुमोव के कमरे में आकर शरण लेता है। हाल्दिन ये भी कहता है कि मेरे एक फ्रेंड है जिनका नाम है जियामेंतिच, आप उसको ढूंढो, उसी ने मुझे भागने में मदद करनी थी। रेजिमोव को हाल्दिन से कोई लेना देना नहीं है। उसे लगता है कि सरकार तो मुझे ढूंढकर सजा देगी कि तूने विक्टर हाल्दिन को अपने रूम में जगह दी थी, इसलिए खुद को बचाने के लिए वो चीफ ऑफ पुलिस मिकुलिन के पास में चला जाता है और उसे जाकर सारा सच बताता है, जिसके कारण विक्टर हाल्दिन पकड़ा जाता है। फिर मिकुलिन उसे पुलिस हेडक्वार्टर बुलाता है तो उसे पता चलता है कि हाल्दिन को खूब टॉर्चर करके मारा गया था, पर उसने मरते मरते भी रिजुमोव का नाम नहीं बताया था। यहाँ पर हमारा पार्ट फर्स्ट एंड होता है। अब हम स्टार्ट करते हैं पार्ट सेकंड। पार्ट सेकंड में ये जो स्टोरी है ये ज्यूरिख शिफ्ट हो जाती है, जहां पर विक्टर हाल्दिन जो हैं, जिनको फांसी की सजा हो चुकी है, वो मर चुके हैं। उनकी एक सिस्टर है जिसका नाम था नताल्या। वो और उसकी बूढ़ी माँ दोनों बैठी हुई विक्टर का वेट कर रही होती हैं। नरेटर अखबार में छपी कहानी के आधार पर उन्हें बताता है कि हाल्दिन के साथ क्या हुआ था, जिसे सुनकर हाल्दिन की माँ बड़ी दुखी होती है। वहाँ के लोकल क्रांतिकारी नेता है जिनका नाम है पीटर इवानोविच, वो नताल्या को भी क्रांतिकारी बनाना चाहते हैं, पर नताल्या मना कर देती है। फिर उसे पता चलता है कि रिजुमोव जिनेवा आ रहा है, तो वो उससे मिलना चाहती है क्योंकि हाल्दिन उसके बारे में खूब बातें किया करता था। इसके बाद नतालिया मैडम डी एस से मिलने के लिए चैत्यू बोरल जाती है, जहां पर ये जो मैडम डी एस है ये वो मिस्टर मिनिस्टर मिस्टर डी एस की वाइफ हैं। यहाँ पर मैडम की एक साथी है जिसका नाम है टेकला, वो भी उसे मिलती है। टेकला पीटर इवानोविच की भी सेक्रेटरी है। नतालिया राजुमोव से मिलकर खुश होती है, पर राजुमोव को बड़ा गिल्टी फील होता है। पीटर जाता है तब टेकला को राजुमोव की चुप्पी से ऐसा लगता है। एक्चुअली राजुमोव क्या है, बोलता बहुत कम है, उसकी चुप्पी से ऐसा लगता है कि वो तो क्रांति का जबरदस्त समर्थक है और सरकार की व्यवस्था को देखकर बहुत ज्यादा दुखी है, तो वो उसकी हर संभव मदद करने की प्रतिज्ञा लेती है। इस बात को आपने ध्यान रखना है कि टेकला रेजुमोव की मदद करने की प्रतिज्ञा लेती है। इसके बाद पार्ट सेकंड एंड होता है और पार्ट थर्ड स्टार्ट होता है। पार्ट थर्ड में नरेटिव कुछ हफ्ते पीछे जाता है, यानी कि अभी रेजुमोव जेनेवा नहीं आया है, वो ज्यूरिख में है और ज्यूरिख में वो पीटर की सेकंड कमांडेंट जिसका नाम है सोफिया एंटोनोवना, ये इससे मिलता है, जिसके जो नतालिया और वो उसको मिलता है तो वहां उसको ये पता चलता है कि जियातमिन ने, जो उनका फ्रेंड था जिसको कि हाल्डिन ने ढूंढने को कहा था, वो कहता है कि जियातमिन ने सुसाइड कर ली है, जिससे कि सबको ऐसा ही लगता है कि उसी ने हाल्दिन को धोखा दिया था। इसके बाद में वो जनेवा में नतालिया से मिलता है और नतालिया के साथ जब वो वॉक करता है तो दोनों के बीच में एक ट्रस्ट रिलेशन पैदा होता है। नतालिया रेजुमोव से अपने भाई के आखिरी घंटों के बारे में पूछती है, जिसका वो कोई स्पष्ट जवाब नहीं दे पाता। फिर वो चैत्यू बोरेल में जाकर मैडम डीएस और मैडम डीएस से मिलती है और पीटर से मिलते हैं। तो वो ये सोचते हैं कि रेजुमोव जो है वो हाल्दिन का साथी था, पर वास्तव में सच्चाई तो ये है कि रेजुमोव रशियन सरकार का जासूस है। हर आदमी रेजुमोव की चुप्पी का अलग ही मतलब निकालता है। कुछ लोग सोचते हैं कि वो तो क्रांति को समर्पित है, कुछ सोचते हैं कि वो कुछ छिपा रहा है। रेजुमोव का पहला असाइनमेंट नतालिया को पीटर इवानोविच के दल में भर्ती करना है, जिसे कि फीमेल फ्लावर्स को प्रेफरेंस देने की आदत है। यहाँ पर पार्ट थर्ड एंड होता है और हमारा पार्ट फोर्थ स्टार्ट होता है। पार्ट फोर्थ में रेजुमोव पुलिस हेडक्वार्टर में मिकुलिन के पास बैठा है और मिकुलिन रेजुमोव को जार के लिए जासूस नियुक्त करता है, क्योंकि इस कहानी में बार-बार स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक का प्रयोग किया गया है। तो ये हमारी बैकवर्ड स्टोरी है। एक्चुअली पार्ट थर्ड में हमें ये पता चल चुका है कि रेजुमोव पुलिस का जासूस है। अब जनेवा में रेजुमोव मिकुलिन को पहली रिपोर्ट भेजता है। तो नरेटर ये कहता है कि वो देखता है रेजुमोव पोस्ट ऑफिस जा रहा है। फिर वो नतालिया के कमरे में जब नरेटर जाता है, जो इंग्लिश टीचर नरेटर है वो जाता है, तो नतालिया कहती है कि रिजुमोव को जल्दी ढूंढ कर लाओ, क्योंकि मेरी जो माँ है वो उससे बात करना चाहती है। तभी रिजुमोव वहां आ जाता है और उसकी बातों से ये पता चलता है कि वो वही था जिसने हाल्दिन को धोखा दिया था। अब रिजमोव अपने कमरे में एक बजाता है और एक खत लिखता है, जिसमें वो ये लिखता है कि मैं नतालिया को प्यार करता हूं और मुझे उसके भाई के साथ धोखा करने का दुख है। ये खत वो नतालिया को भेजकर जूलियस लेस्पोरा नाम के एक और रिवोल्यूशनरी क्रांतिकारी के घर पार्टी में जाता है, जहां पर वो ये स्वीकार करता है कि मैंने तो रिवोल्यूशनरी क्रांति को धोखा दिया है। तो अब वो क्रांतिकारी जो हैं, जो पार्टी में आए होते हैं, वो उसे इतना मारते हैं कि वो बहरा हो जाता है।
और बहरा होने के बाद उसका ट्राम से एक एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके कारण वो विकलांग हो जाता है। इसके बाद हमें पता चलता है कि जो हाल्दिन और नतालिया की माँ है वो कुछ महीने बाद मर जाती हैं और नतालिया जो है वो रशिया जाकर वापस चली जाती है और खुद को चैरिटी के काम में लगाती है। और टेकला जो मैंने आपको बताया था, टेकला जो है वो उसे एक हॉस्पिटल ले जाती है और वहां जब तक ट्रिजुमो भर्ती रहता है उसका ध्यान रखती है और उसके बाद उसे एक रशिया के गांव में ले जाकर उसका ध्यान रखती है। और यहीं पर ही ये नॉवल एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नए चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, प्लीज़ उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, भारत माता की जय।